नमस्कार, कल एक्स प्लेटफॉर्म के ऊपर एक हैशटैग ट्रेंड होता है पूरे इंडिया में नंबर वन पे 11 सितंबर चलो दिल्ली। ये हैशटैग इसलिए ट्रेंड किया जा रहा है क्योंकि 11 सितंबर को दिल्ली के रामलीला मैदान में Chandrashekhar आज़ाद की संविधान लीला होने वाली है। हाँ दोस्तों, आरक्षण के समर्थन में, वर्गीकरण के खिलाफ, जातिगत जनगणना कराने के लिए पूरे देश में Chandrashekhar आज़ाद एक महासभा महारैली करने वाले हैं दिल्ली के रामलीला मैदान में। इसलिए सभी लोग ये हैशटैग ट्रेंड करा रहे थे। आप भी अगर ट्रेंड कराना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर हैशटैग ट्रेंड करा सकते हैं, लिख सकते हैं और ये भी बता सकते हैं कि आप लोग 11 तारीख को आने वाले हैं क्या रामलीला मैदान में, कमेंट करके बताइए। और अगली बड़ी खबर ये है दोस्तों, ये देखिए, ये पोस्ट है 300 पदों की पोस्ट है, यानी कि 300 पोस्ट है किसकी, प्यून की, यानी कि चपरासी को किसने निकाली है, high court of Punjab and Haryana at Chandigarh, detailed employment notice for the post of peon, यानी कि चपरासी की 300 पोस्ट निकाली गई है हरियाणा और पंजाब हाई कोर्ट में, जिसमें से दोस्तों केवल और केवल 30 पद एससी और एसटी और ओबीसी, यानी तीनों कैटेगरी को मिला के पूरे बहुजनों को एससी, एसटी और ओबीसी को केवल 30 पद दिए जा रहे हैं तीनों कैटेगरी, तीनों कैटेगरी को। और जो सामान्य वर्ग है जो केवल 15% है इस देश में, उसको 243 यानी कि 243 पद दिए जा रहे हैं और 15 पद दिए जा रहे हैं एक्स सर्विसमैन को, और बाकी जो अलग-अलग डिसेबिलिटी के लोग हैं उनको शेष बचे, शेष जितने पद बचे हैं वो दिए जा रहे हैं। अब आप देखिए, एक नोटिस निकाला जाता है प्यून का जहां पे 300 पद है, उसमें से 243, 243 पद यानी कि उस पोस्ट पे केवल सामान्य वर्ग के लोग आएंगे, और जो 30 पद है उस पे टोटल एससी, एसटी और ओबीसी के लोग, और बाकी जो शेष मैंने आपको बता दिया एक सर्विसमैन और जो डिसेबल, डिसेबल लोग होते हैं उनके लिए है। तो इसको लेकर Chandrashekhar आज़ाद एक बड़ा ट्वीट करते हैं, सुप्रीम कोर्ट को टैग करते हुए वो साफ-साफ लिखते हैं दोस्तों कि आरक्षण की धज्जियां उड़ गई है। ये देखिए, माननीय उच्च न्यायालय पंजाब और हरियाणा द्वारा चपरासी के 300 पदों की भर्ती में एससी, एसटी और ओबीसी के लिए मात्र 30 पद आरक्षित करना शोषित हक वंचित समाज के लोगों की हक मारी है और संविधान प्रदत्त आरक्षण की लूट है। मेरा मानना है कि सुप्रीम कोर्ट से, मेरा माननीय सुप्रीम कोर्ट से निवेदन है कि आरक्षित और गैर आरक्षित वर्गों के इस असंवैधानिक वर्गीकरण को संज्ञान में लें। इनका कहना है कि 300 में से 30 पद देना, आ, जो संवैधानिक आरक्षण है उसके धज्जे उड़ाना है, क्योंकि कितना होता है भाई 30, 300 में से 30 मतलब 10%, बल्कि जो रिजर्वेशन है सही मायनों में है टोटल करीब करीब 49.5%। तो इस हिसाब से एससी, एसटी और ओबीसी को टोटल 145 से 150 के अंदर सीटें दी जानी चाहिए थी, लेकिन मिली कितनी, कितनी मिली, केवल 30।
तो आप सोचिए किस प्रकार से इस देश में आरक्षण की धज्जियां उड़ाई जा रही है। ये मैं नहीं कह रहा हूं, एक देश के सांसद है नगीना से Chandrashekhar आजाद, जो कि अक्सर ऐसे मुद्दे उठाते हैं, वो कह रहे हैं कि देश में आरक्षण की धज्जियां उड़ाई जा रही है, इसलिए वो एक महारैली कर रहे हैं। तो दोस्तों आप बताइए, आप क्या कहते हो इस खबर को लेकर और आरक्षण बचाने को लेकर आपके क्या प्रयोजन है, क्या आप आगे करना चाहते हो, वो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। बाकी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।